नमस्कार दोस्तों, Creative Himachal में आपका स्वागत है। बात करेंगे अभी अभी की बड़ी खबरों की, लेकिन उससे पहले अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। हिमाचल प्रदेश के सरकारी प्री प्राइमरी स्कूल में पढ़ने वाले नौनिहालों को निजी स्कूल की तरह जो है सुविधाएं देने की तैयारी की जा रही है। इसकी शुरुआत वर्दी से की जाएगी। नौनिहालों को जो है विभाग निजी स्कूलों के जैसे ही वर्दी लगाने की तैयारी कर रहा है। बच्चों को वर्दी में जो है ट्रैक सूट के साथ पैंट, शर्ट, टाई और लड़कियों के लिए स्कर्ट लगानी है या नहीं, इसे बदलना है, इस पर फैसला लिया जाएगा। और यह भी फैसला लिया जाएगा कि यह वर्दी जो है सरकार देगी या अभिभावक जो है खुद लेंगे। सैलानियों के लिए नई सुविधा, कालका शिमला ट्रैक पर कल से चलेगी summer special train. Summer special train जो है कालका से शिमला के लिए दोपहर एक पाँच पर रवाना होगी और साढ़े छः बजे शिमला पहुंचेगी। इस दौरान जो है शिमला आने वाले सैलानी इस ट्रेन का संचालन शुरू होने के बाद जो है रोमांचक सफ़र का लुत्फ़ उठा सकेंगे। बाद बात करते हैं दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट की, तो दूसरे जून के दूसरे हफ्ते में निकलेगा दसवीं और बारहवीं का परीक्षा परिणाम। बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाएं समाप्त होते ही पेपर जो है मूल्यांकन प्रक्रिया से संबंधित आगामी कार्य जो है बोर्ड प्रबंधन की ओर से अमल में लाया जाएगा। हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा को लेकर जो है सवाल उठने लगे हैं। कुछ अभ्यर्थियों द्वारा पेपर लीक होने का अंदेशा जताया जा रहा है। पुलिस भर्ती से संबंधित व्हाट्सएप चैट का एक वीडियो जो है इंटरनेट मीडिया पर जो है वायरल हुआ है। इसमें कुछ अभ्यर्थी पैसों के कथित लेन देन से सरकारी नौकरी पाने की बात कर जो है चैट को गुप्त रखने की बात कर रहे थे। चैट के जो है वायरल होने के बाद कुछ अभ्यर्थी निष्पक्ष जांच की मांग को लेकर पुलिस अधिकारियों के पास भी पहुंचे थे। डीजीपी संजय कुंडू ने कहा कि पुलिस की लिखित परीक्षा में जो है पारदर्शिता का पूरा ध्यान रखा गया था। उन्होंने इस मामले में लगाए गए आरोपों।